सिंथेटिक कपड़े या स्वेटर निकालने पर हमें चिंगारियां दिखाई देती है और अक्सर एक चिरचिर आवाज भी सुनाई आती है। कुछ ऐसी ही चिंगारी हमें plastic चेयर से उठने पर, कंबल या मच्छरदानी को रगड़ने पर भी दिखती है। इसी चिंगारी का एक बड़ा रूप आसमान में कड़कने वाली बिजली के रूप में भी हमें दिखती है। आज हम कई सारे जादुई एक्टिविटीज से इन्हें समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मेरे पास ये plastic के बोरे से निकले हुए धागे हैं। अभी तो ये सारे धागे एक दूसरे के पास है। अगर मैं इन्हें कुछ इस तरीके से रगड़ती हूँ तो वाह, ये सारे धागे एक दूसरे के दूर चले जाते हैं। और अगर मैं अपने हाथ को इनके पास लेके जाती हूँ तो ये मेरे हाथ में कुछ इस तरीके से चिपकते हैं। हमारे आसपास की सारी चीजें जैसे कि ये स्केल, फूल, मोबाइल, हमारी चमड़ी और हमारे बाल atoms या अणु से बने हैं। Atoms में positive और नेगेटिव दोनों तरीके चार्ज रहते हैं जो हमेशा बैलेंस्ड रहते हैं। मतलब जितने positive उतने ही नेगेटिव। कुछ चीजों को रगड़ने पर नेगेटिव चार्ज एक चीज से दूसरी चीज पे चले जाता है। Plastic ने स्किन से नेगेटिव चार्ज ले लिए, इसलिए plastic नेगेटिव और हमारा हाथ positive हो गया। सेम चार्जेस एक दूसरे को रिपेल यानी विकर्षित या दूर फेंकते हैं। नेगेटिव के पास नेगेटिव लाया तो वो दूर भागेगा। ऐसा ही कुछ positive के साथ होता है। ये बिल्कुल magnets की तरह है। जिस तरह से नॉर्थ नॉर्थ या साउथ साउथ रिपेल करता है, उसी तरह सेम चार्जेस भी एक दूसरे को रिपेल करते हैं। ऐसे ही अनलाइक चार्जेस हो या पोल, दोनों केस में attraction होता है। Plastic धागों के केस में हाथ positive और plastic नेगेटिव है, इसलिए वो हाथ में चिपकते हैं। अब सारे धागे नेगेटिव है, इसलिए वो एक दूसरे से दूर जाते हैं। इस तरीके से स्केल को बालों में रगड़ के हम paper के टुकड़ों को उठा सकते हैं। ये और एक खिलौना है। हमने इस paper के टुकड़े को इस तरीके से फोल्ड करके एक पेन के ऊपर रख दिया। अब straw को जब हम बाल में रगड़ के इसके पास लेके जाते हैं तो paper straw को फॉलो करता है। ये इसलिए क्योंकि paper straw के नेगेटिव चार्ज की ओर खींचा चला जाता है। सर्दियों में हमारी जो मच्छरदानी में चिंगारियां आती है वो भी Static electricity के कारण ही है। आपको क्या लगता है ये चिंगारी का वोल्टेज कितना होगा? देखने से तो लगता है ये दो या तीन वोल्ट का ही रहेगा, लेकिन ये चिंगारी दस हजार वोल्ट के होते हैं। सोचने की बात यह है कि घर में आ रहे 240 वोल्ट की सप्लाई से तो जान चली जाती है, लेकिन ये दस हजार वोल्ट के मच्छरदानी से दिन में दो बार शॉक लगने पर भी कुछ नहीं होता। दस हजार वोल्ट के स्टैटिक में 240 वोल्ट के करंट के तुलना में एनर्जी काफी कम रहती है। मच्छरदानी के केस में भले ही वोल्टेज ज्यादा है, लेकिन ये करंट काफी जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है।
इसलिए करंट की एनर्जी काफ़ी कम रहती है और हमें कुछ नहीं होता, बस एक चटका सा लगता है। लेकिन 240 वोल्ट के सप्लाई में भले ही वोल्टेज कम है, वो करंट हमारे बॉडी से होके काफ़ी देर तक जाता है, इसलिए हमारे जान जाने का खतरा रहता है। आप इसे कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं, 100 डिग्री के पानी का एक बूंद अगर हाथ में गिरा तो हमें बस चटका सा लगता है, लेकिन 80 डिग्री के पानी में अगर हमने हाथ डाला तो पूरा हाथ जल जाता है। तो बिजली से बचे रहे और ये मजेदार खिलौने बनाकर मजे करें। Thank you.